आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो इस क्वेश्चन में हमें converging lens और converging mirror दिया गया हुआ है। उनके बीच में जो डिस्टेंस है वो 40 सेंटीमीटर है। ठीक? अब point source S जो कि 12 सेंटीमीटर लेंस से रखा गया है, हमें ये पता चलता है कि जो फाइनल रेज आती हैं वो पैरेलल निकलती हैं। ठीक? तो focal लेंथ हमें लेंस का दिया गया 15 सेंटीमीटर, मिरर का focal लेंथ हमें फाइंड करना है। तो पहले हम इमेज देख लेते हैं किधर बनेगा लेंस के बाद। तो u की वैल्यू हो गई हमारी माइनस ट्वेल्व सेंटीमीटर और f की वैल्यू हमें दी गई है प्लस पंद्रह सेंटीमीटर। तो one by v minus one by u is equal to one by f, तो ये हो गया one by fifteen minus one by twelve. ये हमारा आता है एलसीएम लेने पे सिक्सटी फोर माइनस फाइव, यानी v की वैल्यू जो आ गई वो माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर आ गई। यानी कि लेंस से 60 सेंटीमीटर दूर जो है हमारा इमेज बनेगा। तो इस मिरर के लिए कितना डिस्टेंस हो गया, 60 प्लस फोर्टी हंड्रेड, यानी कि जो u की वैल्यू हो गई मिरर के लिए वो माइनस हंड्रेड सेंटीमीटर हो गई। हमें पता है कि यहाँ से पैरेलल रेज निकलने के लिए जो ऑब्जेक्ट होना चाहिए वो फोकस पे होना चाहिए, यानी कि जो इमेज है वो फोकस पे बनना चाहिए मिरर द्वारा, यानी कि जो v है वो हमारा माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर होगा। ये माइनस ट्वेंटी फाइव कैसे आया? Focal लेंथ जो है इसका पंद्रह सेंटीमीटर है और ये टोटल डिस्टेंस चालीस है, तो ये हो गया पच्चीस। तो यहाँ से हम मिरर फॉर्मूला लगा देंगे one by v plus one by u is equal to one by f. तो ये फॉर्मूला लग गया हमारा minus one by hundred plus minus of one by twenty five. तो ये हो गया hundred LCM one plus four minus, तो एफ की वैल्यू आ गई हंड्रेड बाई फाइव यानी कि माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर। ये हमारा focal length of mirror होगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।